IPL अपने पहली सीजन से ही दुनिया की सबसे ज़ादा देखे जाने वाली T20 लीग्स बना हुआ है। आली के कुछ सालों में इसकी फैन फॉलोइंग पहली से भी कई ज़ादा हो गई है। अब सक इसके 13 एडिशन हो चुके हैं जिन में कुछ तो इंडिया के बाहर भी होए हैं। और इसी वज़ा से इसकी फैन फॉलोइंग सिर्फ इंडिया तक सीमित नहीं हैं। बलकि दुनिया के अलग-अलग देशों में भी ये लीग काफी पॉपिलर हो चुकी है। इतनी कमाल की फैन फॉलोइंग और विवर्शिप होने की वज़ा से कई अलग-अलग कमपनीज और बिजनेस ग्रूप्स इस लीग का हिस्सा बनना चाहते हैं। जहां एक तरफ कुछ टीम्स आज भी शुरुवात के सीजन से ही कमाल का खेल दिखा रही हैं। वहीं कुछ फ्रेंचाइजीज के लिए आईपियल का सफर इतना आसान नहीं रहा और इसी वज़ा से वो फ्रेंचाइजीज आज आईपियल में खेलती हुई नजर नहीं आती। ऐसे में टीम्स को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ जाता है। कई बार टीम को डिसकंटिन्यू करने की वज़ा होती है फंड्स की कमी और कई बार लीगल रीजन्स की वज़ा से फ्रेंचाइजी को आईपियल से बाहर का रास्ता देखना पड़ता है। आज की इस वीडियो में हम आईपियल की उनीक उच टीम्स के बारे में बात करेंगे जो पहले तो इस लीग का हिस्सा हुआ करती थी पर कई वज़ाओ के चलते अब इंडियन प्रेमियर लीग में दिखाई नहीं देती। तो आईए शुरू करते हैं आईपियल की डिसकंटीनियूट टीम्स की खाहनी। जिसने आईपियल की शुरुवाती सीजन्स नहीं देखे होंगे वो इस टीम के बारे में नहीं जानता होगा। Deccan Chargers IPL के पहली सीजन की 8 टीम्स में से एक टीम थी इस फ्रेंचाइजी को Deccan Chronicle Group ने आउक्षन में 107 मिलियन डॉलर्स यानि की करीब 750 करोड रुपे देकर खरीदा था और ये टीम हैदराबाद को रिप्रेजेंट करती थी इन खिलाडियों के दम पर ये टीम काफी स्ट्रॉंग और डॉमिनेटिंग टीम बन गही थी जहाँ पहली सीजन में तो Deccan Chargers रैंकिंग में सबसे नीचे रही महिन दूसरा IPL सीजन में इस टीम ने ऐसा कमबाक करा ये टीम IPL की चैंप्टेंशिप जीतने में कामयाब होई 2012 में Deccan Chargers ने बताया कि वो अगले IPL का हिस्सा नहीं होगी इसी दौरान IPL की गवर्निंग काउंसल ने भी इस टीम को बैन कर दिया गवर्निंग काउंसल के अनुसार फ्रेंचाइजी ने कॉंट्राक्ट के नियमों का उलंगन किया था और इसी वज़ा से इस टीम को बैन किया गया PCCI के अनुसार डेकन Chargers ने कई प्लेयर्स की पेंडिंग फीस पूरी नहीं दी थी और कई स्टाफ मेंबर्स को भी कई महिनों से उनकी सालरीज नहीं मिली थी इसी वक्ट पर डेकन क्रोनिकल्स ग्रोप ने PCCI के इस फैसले का विरोध करने की कोशिश करी और वो ऐसा करने में असमर्द रहे और इसी वक्ट पर गवर्निंग काउंसल ने इस फ्रेंचाइजी की जगा एक नई फ्रेंचाइजी के लिए टेंडर निकाला और उस औक्षन में सन टीवी नेटवर्क ने सबसे उची बोली लगा कर फ्रेंचाइजी को खरीद लिया और वहीं से इस टीम की जगा सन्राइजर्स हैदराबाद ने ले ली और तब से अब तक सन्राइजर्स हैदराबाद आईपिल का हिस्सा बने हुए है जुलाई 2020 में बॉम्बे हाई कोट ने डेकन चार्जर्स के टर्मिनेशन से जुड़ी हुई एक और इन्वेस्टिगेशन बिठाई इसके तहर पता चला कि BCCI द्वारा डेकन चार्जर्स को बैन करने का कदम इल्लीगली उठाया गया था और टीम ने उस वक्त किसी भी तरह का कॉन्ट्राक्ट ब्रीश नहीं करा था और इसी वज़ा से डेकन चार्जर्स को ओन करने वाली कंपनी डेकन क्रोनिकल्स होल्डिंग लेमिटेड को BCCI द्वारा कंपनसेट करने के ओडर्स दिये गए इस रूलिंग के अनुसार BCCI को डेकन चार्जर्स को अर्तालीस सो करोड रुपे कंपनसेशन के तौर पर देने होंगे इसके बाद ये कहा जा सकता है कि डेकन चार्जर्स को बैन करने का निरन है BCCI को बहुत भारी बड़ा आईपिल की अपार सफलता के बाद BCCI ने निरना लिया कि वो इस लीग में और टीम्स भी जोडेंगे और टोटल पार्टिस्पेटिंग टीम्स 2011 के आईपिल सीजन के बाद से 10 होंगी उस समय जो दो नई टीम्स आईपिल में शामिल की गई उसमें से एक थी कोची टसकर्स करला इस टीम को कई कमपनीज मिल कर रोन किया करती थी इसकी जब बेडिंग हुई तो इसके लिए 1533 करोड रुपे की बोली लगाई गई जो की 2008 में कई टीम्स की बोली से कई गुना जादा थी इस सब के बावजूद ये टीम सर्फ 2011 के IPL सीजन में ही नजर आ सकी 2012 में तो BCCI ने इस टीम को टर्मिनेट ही कर दिया था कोची टसकर्स करला को सीजन से पहले BCCI को 10% बैंक गारेंटी देनी थी लेकिन टीम के शेयर होलडर्स के बीच मिस्स मैनेज्मन की वजह से BCCI को एक बैंक गारेंटी नहीं मिली BCCI ने टीम से बैंक गारेंटी के लिए रिकुएस बेजी पर टीम की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला ऐसे में बैंक गैरेंटी देने में असमर्त रहने की वज़ा से BCCI ने इस टीम को टर्मिनेट करने का कड़ा फैसला लिया इसके अलावा कई शेर होल्डर्स होने की वज़ा से भी फ्रेंचाइजी सही से नहीं चल पा रही थी तो देखा जाए तो इस टीम में काफी अच्छे प्लेयर्स होने के बावजूद भी यह टीम अपनी एक सीजन में आठवे स्थान पर ही फिनिश कर सकी और फिर 2012 से IPL में 9 टीम्स हो गई कोची टसकर्स केरिला के प्लेयर्स को आउक्षन में अलग-अलग टीम्स ने खरी लिया और जो प्लेयर्स आउक्षन में नहीं बिके उनको कोची टसकर्स केरिला की पिछली सीजन की बैंक गैलेंटी से फीज दी गई BCCI इस टीम की management से बिलकुल खुश नहीं थी जिन foreign players ने टीम के साथ contract sign किया हुआ था उन players को BCCI ने कहा कि आप टीम के owners को court में सू कर दीजिए और इसमें आप के साथ BCCI की backing होगी IPL से बहार होने के बाद टीम के part owner Rendewoo Sports World ने February 2012 में BCCI के खिलाफ court में case दर्ज करा कि किस तरह से BCCI ने illegally उनकी टीम को terminate करा है और फिर July 2015 में court ने order दिया कि BCCI को कोची टसकर्स के रिला को compensation के तौर पर 550 करोड रुपे देने होंगे पूने Warriors India 2011 में शामिल होने वाली दो टीम्स में से एक थी ये टीम IPL हितियास की सबसे महंगी franchise ही भी थी क्योंकि इसके लिए साहरा Adventure Sports Limited ने लगबग 1700 करोड रुपे की बोली लगाई थी जो कि सबसे ज़ादा थी पहले साहरा गुरुप ने इस टीम का नाम साहरा पूने Warriors रखा था पर BCCI के clauses के अनुसार ये नाम illegal होता क्योंकि इस टीम के नाम से ही इसको ओन करने वाले गुरुप सहरा गुरुप का प्रोमोशन होता जो कि BCCI द्वारा अलाव नहीं किया जाता और इसी वज़ा से बाद में टीम का नाम पूने Warriors इंडिया रखा गया जिस management को टीम के नाम रखने में ही दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था आप खुद अंदादा लगा लीजिए उस टीम को आगे और कितनी समस्याएं जहलनी बड़ी होंगी नई फ्रेंचाइजी होने की वज़ा से उन्होंने अपनी टीम में कई बड़े बड़े प्लेयर्स भी शामिल किये जैसे कि युवराज सिंग, जैसी राइडर, ग्रैम स्मेथ और मिचल मार्श और सीजन के बीच में ही टीम की तरफ से खेलने के लिए सौरफ गाउंगली को भी आईपिल में बुला लिया गया बड़े-बड़े प्लेयर्स होने की वज़ा से टीम ने बहुत जल्दी ही, बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग भी बना ली थी 2012 के आईपिल आउक्शन के कुछ घंटों पहले ही सहरा ग्रूप ने पूने वारियर्स इंडिया को आईपिल से विड्रॉ कर लिया और ऐसा करने से BCCI काफी निराश हुई, क्योंकि वो अल्रेडी कोची टसकर्स के दला को टर्मिनेट करने के डिसेजन से परिशान थे और अब एक और टीम ने खुद को आईपिल से बाहर कर टूनामेंट के लिए एंड मौके पर मुसीबते बढ़ाती थी सहरा ग्रूप ने विड्रॉल का मेन कारण बताया कि उन्होंने टीम के लिए बड़ी बोली ये सोचकर लगाई थी कि 2011 के सीजन में 94 मैचेस होंगे जबकि सीजन में मैचेस कम करके सिर्फ 74 मैचेस ही हुए और इसी वज़ा से सहरा ग्रूप ने BCCI से डिमांड करा कि वो फ्रेंचाइजी फीज को कम कर दें ताकि दोनों पार्टीज के लिए बहतर कॉंट्राक्ट्स बन सकें इसके अलावा टीम और BCCI के बीच एक और मुद्दा था जो सेटल होना बागी था युवराज सिंग 2012 के सीजन में आईपिल का हिस्सा नहीं बनने वाली थे जिसकी वज़ा थी उनका कैंसर ट्रीट्मेंट तो इसके चलते सहरा ग्रूप चाहते थे कि वो युवराज सिंग की फीच जितनी अमाउंट अपने आउक्शन पर्स में आड़ कर सकें ताकि वो युवराज सिंग की रिप्लेस्मेंट आउक्शन में खरीच सकें जोकि BCCI अलाव नहीं कर रहा था पर फिर एक हफ्ते तक बैक अड़ फोर्थ करने के बाद BCCI ने युवराज सिंग की रिप्लेस्मेंट के लिए टीम को अलाव कर दिया इसके बाद भी टीम मैनेश्मेंट में कुछ और प्रॉब्लम्स आई जैसे कि सिर्फ चार फोरण प्लेयर्स का टीम में खेल पाना पर इन मुद्दों के साथ भी टीम अगले दो सालों तक आईपिल का हिस्सा बनी रही तीन सीजन्स खेलने के बाद 21 में 2013 को सहरा ग्रॉप ने पूने वारियर्स इंडिया को आईपिल से विड्रॉब कर लिया इसका कारण BCCI ने ये बताया कि टीम अपनी फ्रेंचाइजी फीज देने में असमर्थ रही जबकि कुछ सोर्सिस के अकॉर्डिंग सहरा ग्रॉप ने 20% फ्रेंचाइजी फीज भर दी थी और बाकी फीज 19 में 2013 तक देने का बादा करा था इसको टीम पूरा ना कर सकी सहरा ग्रॉप ने विड्रॉल का कारण ये बताया कि BCCI ओफिशल्स बहुत ही बुरे रवये के साथ उनके साथ डील कर रहे थे और एक तरफ जहां सहरा ग्रॉप एक दशक से भी जादा से टीम इंडिया के स्पॉंसर्स बने हुए थे और इंडियन प्रिकेट को सपोर्ट कर रहे थे भहीं दूसरी तरफ BCCI उनकी टीम पूरे वारियर्स इंडिया के साथ बिल्कुल भी लीनियनसी नहीं बरत रही थी सहरा ग्रॉप के चेर्मेन BCCI के इस रवये से बहुत निराश हुए और ये तक कहा कि जब तक इन स्रीनिवासन BCCI के अफेर्स में शामिल रहेंगे वो तब तक BCCI के साथ कोई बिल्सनस नहीं करेंगे और फिर 2 ओक्टबर 2013 को BCCI ने ओफिशली टीम का कॉंट्राक्ट टामिनेट कर दिया और इसी तरह पूने वारियर्स इंडिया का सफर आईपियल में खतम बहुआ अपने तीन सीजन्स के दौरान टीम का प्रदर्शन काफी ने राशा जनक रहा पूने वार्येर्स इंडिया अपने तीन सीजन्स में से एक सीजन में भी नॉक आउट राउंड तक नहीं जा सकी जब 2015 के IPL सीजन के बाद राजस्तान रॉयल्स और चन्नी सूपर केंस की टीम दो साल के लिए IPL से बैन हुई तब उनकी जगा दो नई टीम से ली उन में से एक थी गुजरात लायंस गुजरात लायंस के ओनर इंटेक्स टेकनोलोजीज के मालिक केशव बनसल थे नियो डेली में हुए एक इवेंट में तैह हुआ कि टीम का नाम गुजरात लायंस होगा और ये भी तैह हुआ कि टीम के कैप्टन होंगे सुरेश रैना फिर अपने पहले ही सीजन में ये टीम प्ले आफ्स में जगा बनाने में काम्याब रही पहली सीजन में अच्छा प्रदर्शन करने के बाद दूसरे सीजन में टीम अपनी परफॉर्मेंस रिपीट नहीं कर पाई दो सीजन के बाद जब CSK और राजस्तान रोयल्स का बैन खतम हुआ तो ये टीम भी IPL से हटा दी गई और इसकी जगा बापस से पुरानी टीम में ले ली CSK और राजस्तान रोयल्स के बैन के बाद दूसरी जो टीम आई थी वो थी राइसिंग पूने सूपर जायंस गुजरात लाइन्स की तरह ही ये टीम भी IPL में सिर्फ दो सीजन के लिए रही इस टीम के ओनर संजीव गोएंका रहे और टीम की कैप्टेंशिप संभाली MS दोनी ने इस टीम ने पहली सीजन तो कोई कमाल नहीं किया पर दूसरे सीजन में ये फाइनल तक पहुशने में काम्या गई फाइनल्स में भी ये टीम सिर्फ एक रन से ही हारी थी ये फाइनली इस फ्रेंचाइजी का लास्ट मैच भी था क्योंकि CSK और राजस्तान रॉयल्स का बैन खतम हो चुका था तो दोस्तो यही थी आईपिल की पांच फ्रेंचाइजी जो अब आईपिल में नहीं दिखायते थी इन मेंसे कुछ टीमस ने तो कमाल की फैन फालोईंग भी अचीव कर ली थी और इनकी आईपिल जर्णी ज़्यादा लंबी नहीं चल सकी हम उमीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं और अगर आप ऐसी वीडियो पहली बार देख रहे हैं और ऐसी और वीडियो सेखना चाहते हैं तो दोस्तों इस चानल को सब्सक्राइब कर लीजए क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोज लाता रहूंगा धन्यवाद